90% of the beer sold in Belgium are Hoegaarden, यानी 10 में से बिकने वाली 9 बियर Belgium में Hoegaarden होती हैं। Hoegaarden को एक्चुअली प्रोनाउंस किया जाता है एज Hoegaarden. तो today the player of the game is Hoegaarden wit beer.
ये एक विट बियर है बेल्जियन की। इस विट बियर को विट क्यों कहा जाता है? एक्चुअली विट वाइट बियर या क्लाउडी को कहा जाता है।
और ये जो क्लाउडीनेस आती है इसमें, वो इसलिए आती है क्योंकि इसमें अनमॉल्टेड व्हीट होते हैं। और वाइट बियर का मतलब ये नहीं है कि वाइट कलर की है, इसमें जो क्लाउडीनेस है अंदर ट्रांसपेरेंट नहीं होती, आर पार नहीं दिखती। This is wit beer.
ये विट बियर लॉन्च हुई थी इन द ईयर 1445 में।
जी हाँ, ये जो ट्रेंड है, ये जो इस पर्टिकुलर रेसिपी है वो 1445 में लॉन्च हुई थी और ये 13 डिस्टिलरीज थी Belgium के Hoegaarden गांव में। ये गांव का नाम है, विलेज, उसी के नाम पे बेस्ड है ये, अ, बियर जिसका नाम है Hoegaarden. वहाँ 13 डिस्टिलरीज होती थी और किसी भी आम, अ, कहते हैं ना डेली सोप की तरह एकदम वो 13 डिस्टिलरीज बंद हुई। बियर सेलिस जो फाउंडर हैं इस Hoegaarden beer के, विच इज़ Hoegaarden, 1966 में उन्होंने ये बियर लॉन्च करी और वापस लाए वो ट्रेंड विट बियर का, जो आज की डेट में पूरी दुनिया में रूल कर रहा है और कई बियर इसी के फुटस्टेप्स फॉलो कर रही है। उसका एक ताज़ा एग्जांपल अगर मैं आपको दे दूं, बीरा वाइट, वो इसी के नक्शे कदम पर बनी हुई बियर है, यानी कि एक बेल्जियन स्टाइल बियर है। और पियर सेलिस की कहानी भी डेली सोप की तरह, अच्छा खासा बिजनेस चल रहा था, अचानक लॉस हुआ, लोन लिया एक ऐसी कंपनी से जिसे आप ए बी इनबेव के नाम से आज जानते हैं, और लोन ना चुका पाने की वजह से उन्होंने अपनी रेसिपी नहीं बेची, उन्होंने सीधा कंपनी बेच दी इन्हें। अब वो ऑब्वियसली कंपनी बेच दी तो रेसिपी भी बिक गई और अच्छे खासे पैसे मिल गए। अब पियर सेलिस आज अपना एक ब्रांड यूएस में बेस्ड ब्रूअरी ऑलरेडी चला रहे हैं, जिसे वो सेलिस वाइट के नाम से जानते हैं आप। और अगर यूएस के लोग देख रहे हैं तो वो सेलिस वाइट जो है वो एक्चुअल में Hoegaarden के फाउंडर की ही बियर है, ओरिजिनल रेसिपी,
Overview पे चलते हैं हम बॉटल की। इस बॉटल का डिज़ाइन बहुत ही क्यूट है। इसमें लाइट ब्लू कलर का एक लेबल लगा हुआ है और इसमें अल्कोहल की परसेंटेज 4.9% है
जो इसे एक माइल्ड बियर बनाता है।
और इस 330 एम एल पाइंट का Delhi में प्राइस 210 रुपीस है। अब हम इसके चलते हैं पोरिंग पर।
अब चलते हैं सबसे पसंदीदा मोमेंट पे, स्पेशली बियर के केस में।
इस बॉटल का एक रूल है जो मैं आपको बता दूं कि हमेशा जो इसका लास्ट हाफ होता है, यानी वन थर्ड जो बचता है, उसको आपने शेक करके डालना है, क्योंकि ये एक अनफिल्टर्ड बियर है तो यीस्ट इसमें नीचे होती है। तो जिनको नहीं पसंद वो बेशक मत डालें, लेकिन हम इसे डालेंगे। अब अगर मैं बात करूं, मैं कैमरा के पास आकर आपको दिखाना चाहूँगा और जस्टिस करना चाहूँगा। एकदम क्लाउडी बियर है, एकदम क्लाउडी बियर। और फ्रॉथ, अगर मैं इसके फ्रॉथ की बात करूं, इतनी थिक नहीं बनी, लेकिन जितनी बनी है वो अच्छी बनी है और स्टिल है। प्लस कार्बोनेशन लेवल्स इसमें ओके इश हैं, ज़्यादा नहीं है। और यीस्ट पार्टिकल्स मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं नीचे, नीचे यहाँ पे मुझे यीस्ट पार्टिकल्स दिख रहे हैं। और अब हम चलते हैं इसकी Nosing पर। वाओ, ऐसे लग रहा है जैसे अल्कोहल तो है ही नहीं, जबकि 4.9% अल्कोहल है, mild beer है। ऑरेंज पील का बहुत अच्छा सेंस आ रहा है, बहुत अच्छा। ज़्यादा हॉपीनेस इसमें नहीं है। वीट का बहुत अच्छा सेंस आ रहा है इसमें। ओवरऑल एक फ्रूटी अरोमा है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है नोज पे। अब चलेंगे हम इसकी Tasting पर और Tasting करेंगे हमारे फादर साहब।
कलर तो इसका बहुत लाइट है, हम्म,
कलर अच्छा है, काफ़ी येलोइश कलर है इसका।
थोड़ी क्रिस्पी है और पैलेट पे ऑरेंज का फ्लेवर बहुत अच्छा फील हो रहा है। बबल गम का करैक्टर फील हो रहा है, जैसे बबल गम खाते हैं हम लोग, उसका एक करैक्टर फील हो रहा है पैलेट पे और बहुत ही स्मूथ है। एक पिंच ऑफ ब्लैक पेपर था इसके टेस्ट में।
तो अगर आप इसे अब ओवरऑल रेटिंग देना चाहें तो?
ओवरऑल रेटिंग देना चाहूँ तो एडिंगर को मैंने 8.7 दिए थे, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा था।
हम्म, हम्म,
इसका टेस्ट मतलब उसके कंपैरिजन में डिफरेंट है, उसका अपना टेस्ट था, इसका अपना टेस्ट है।
वैसे ही दोनों बहुत अलग,
ओवरऑल ओवरऑल दोनों का टेस्ट बहुत ही बढ़िया और इसको मैं भी, इसको भी मैं 8.7 ही दूंगा।
यानी ये भी आपको बहुत अच्छी लगी।
बहुत अच्छी लगी है बियर
सो 8.7 पे Hoegaarden comes up exactly having a tie with Erdinger.
Erdinger,
तो thank you so much for your time. Keep loving us, do subscribe to our channel and please press the bell icon over here, right here. Follow us on Facebook, Instagram and Twitter. Remember, drinking is not just about the glass
but class पीना भी एक।
और पीना कला है। Till then, cheers.
Till then cheers.